Drive4DigitalSafety में बहुत कुछ सीखने को मिला। जो मेरी सबसे टॉप तीन सीख थी वो ये थी, नंबर एक, बच्चों को स्कूल में ये पढ़ाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो इंटरनेट का कैसे उपयोग करें और उससे उपयोग ना हो। इसका मतलब नर्सरी से लेकर क्लास बारहवीं तक हमें इसके ऊपर किताबें बनानी पड़ेंगी, पुस्तकें बनानी पड़ेंगी। दूसरी चीज़, टीचर्स की ट्रेनिंग्स। टीचर्स को ये सिखाना पड़ेगा कि इंटरनेट पे सेफ्टी कैसे हो। आज हर स्कूल खाली व्हाट्सएप ग्रुप पर चल रहा है, लेकिन इंटरनेट का ढंग से उपयोग कैसे करें, डेटा कैसे बचाएं, ये ज़्यादातर टीचर्स को नहीं पता है। और तीसरी चीज़, जब कोई परेशानी हो जाए, जब कोई कष्ट हो जाए, तो वो स्कूल, वो बच्चा, माँ बाप, टीचर किसके पास जाए, ये समझना, ये जानना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है।
स्कूल्स में अगर हम वर्कशॉप कर रहे हैं और अवेयरनेस कर रहे हैं तो स्कूल्स में बहुत ज़रूरी है कि एक child online safety protection officer हो या फिर कोई ऐसी कमेटी बने जिसमें बच्चा बिना डर के उनके पास जा सके, अपनी बात रख सके, उसके साथ जो भी क्राइम हो रहा है, अब्यूज़ हो रहा है, वो उनसे जाके खुल के बात कर सके। क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव मैटर है जहाँ पे बच्चा जो है हेजिटेट करता है और उसको कोई दिखता नहीं है आसपास में किससे जाके बात करूँ। बात करने से बच्चे की 50% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो एक प्रोटेक्शन ऑफिसर होगा जो कि बच्चे की बात को सुनेगा और उसको लिखेगा ताकि बच्चा जो है अपने आप को सेफ सिक्योर फील करे। दूसरा जो मैंने सीखा इन वर्कशॉप्स में से वो दूसरा था कि एक चाइल्ड हेल्पलाइन की बहुत ज़रूरत है। एक चाइल्ड हेल्पलाइन जहाँ पे बच्चा ही नहीं पर कोई भी जो कि बच्चे के करीब करीबी करीबी में है या वो बच्चे से एसोसिएटेड है, वो फटाक से इस हेल्पलाइन पे फ़ोन करके बात कर सकता है, प्रॉब्लम को रेस कर सकता है, ताकि जो प्रोटेक्शन ऑफिसर है या फिर जो भी चाइल्ड हेल्पलाइन को मैनेज कर रहा है वो उनकी कंप्लेंट को दर्ज करे। हमारे भारत में साइबर क्राइम सेल्स हैं, उन तक ये बात पहुंचाए। अभी भी इंडिया में इतनी जागरूकता नहीं है कि लोगों को पता हो कि साइबर क्राइम सेल्स कैसे फंक्शन करते हैं। तो ये प्रोटेक्शन ऑफिसर या फिर ये चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर जो है उनकी मदद करेगा, उनकी सहायता करेगा। तीसरा कि जो कि बहुत ज़रूरी है वो ये कि प्रोटेक्शन ऑफिसर के लिए एडिक्वेट रिसोर्सेज होने चाहिए ताकि वो इंसान अपने आप को रिस्पॉन्सिबल होके इन केसेस को सॉल्व करने की कोशिश करे। हम एक के ऊपर एक जो है काम पाइल अप कर देते हैं, उससे हम लोग की क्वालिटी ऑफ वर्क पे इफेक्ट करता है। तो डेडिकेटेड पर्सन होना चाहिए और उसके लिए हमारे पास उतने रिसोर्सेज अवेलेबल होने चाहिए, क्योंकि हर कॉज के लिए कॉस्ट लगती है।
मेरे लिए जो तीन चीज़ें थी जो बहुत इम्पोर्टेंट मुझे लगी वो थी, सबसे पहला माँ बाप का इन्वॉल्वमेंट।
जब भी बच्चा किसी भी तरीके की, जैसे साइबर क्राइम की बात नहीं, किसी भी तरीके की मुसीबत में होती है और अगर माँ बाप को ये पता हो कि कैसे उसको उस मुसीबत से बाहर निकाला जा सकता है, तो उससे बेहतर चैनल हम नहीं बना सकते। तो माँ बाप की ट्रेनिंग्स, उनकी कैपेसिटी बिल्ड करना, जिसे हम एनजीओ की भाषा में कहते हैं, ताकि उन्हें पता हो कि जब भी कोई अगर उनका बच्चा साइबर क्राइम के किसी भी केस में फंसा है या कोई दिक्कत झेल रहा है, तो पहला वो स्टेप क्या होना चाहिए, क्योंकि दिक्कत वहीं से शुरू होती है, क्योंकि पता ही नहीं है कि करना क्या है। दूसरी, सेफ्टी बाय डिज़ाइन जिसको इंग्लिश में कहते हैं, रिपोर्टिंग मैकेनिज्म बहुत अच्छा टूल है जो कि बनाया गया है, बट ट्रस्ट मी, जितनी भी बातें करी और जिनसे भी करी, कोई भी यूज़र, स्पेशली यंग यूज़र्स, इसमें बिलीव ही नहीं करते हैं। वो लोग रिपोर्ट करना ही नहीं चाहते, क्योंकि सबसे पहला जब हमने भी उनसे कहा कि रिपोर्ट करा तो उससे कुछ नहीं होता मैम। तो ये वाला जो कुछ नहीं होता है, इसके कारण है बहुत, क्योंकि शायद कुछ केसेस में जहाँ पे यूज़र्स ने सोचा कि रिपोर्ट करने से तुरंत हमें रिलीफ मिलेगा, वो नहीं मिला। And then the negative argument कि इसके बहुत सारे प्रोसेस होता है, ये होता है, वो है, बट हमें ये समझना पड़ेगा कि जब कोई भी साइबर क्राइम केस, कोई भी फ्रॉड आपके साथ हुआ है, आप उसको तुरंत सॉल्व करना चाहते हो, एक बहुत बड़ा पैनिक होता है स्पेशली यंग यूज़र्स के लिए। तो कुछ तो फॉल्ट है हमारे रिपोर्टिंग मैकेनिज्म में जो कि यूज़र्स उसमें बिलीव नहीं कर रहे हैं, तो इसके बारे में हमें सोचना चाहिए। तीसरा, जो कि बहुत बेसिक लर्निंग थी और पता नहीं क्यों अभी तक हमने शायद इतना फॉलो नहीं किया है, कि जो रिमोट एरिया, जो दूर दराज के गांव हैं, शहर भी हैं छोटे गांव, वहाँ पे भी अखबार, टीवी, रेडियो, इन सब में बार बार इंटरनेट सेफ्टी की बात करना, मुझे नहीं पता शायद शाहरुख खान के ये बोलने से कि भाई अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर ना करो, अगर ये हो सकता है तो लेट्स उसको बुलाओ, शाहरुख खान से बात करनी चाहिए। और मेरे ख्याल बहुत रिसोर्सेज हैं। तो ये जो है कि ट्रेडिशनल मेथड्स में रेडियो वगैरह में जाकर बार बार इंटरनेट सेफ्टी की बात करना, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शहरों का बहुत अलग चाल चलन है, वहाँ लोगों को जानकारी भी है शायद, और वो कहीं से सुन सुना के वर्कशॉप्स अटेंड करके उनको शायद कुछ पता चल भी जाता है। बट बहुत ऐसे इलाके हैं, और यकीन मानिए मेजॉरिटी जो है ज़्यादातर भारत में आज भी न्यूज़पेपर, टेलीविज़न एड और रेडियो को सुना जाता है और उसकी बात मानी जाती है। तो लाइए, जिसकी भी ज़रूरत है, शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन, जो भी इन्फ्लुएंसर ये बात कहे और लोग उसकी बात सुने, उनको बुलाते हैं और उनसे कहलवाते हैं कि इंटरनेट सेफ्टी में के लिए क्या करना चाहिए, क्यों ये ज़रूरी है।